हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे एक्सरसाइज 2.7 का क्वेश्चन नंबर वन। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है, फाइंड। यहाँ पे हमें डिवीजन फाइंड आउट करना है डेसिमल नंबर का और होल नंबर का। तो यहाँ पे किस तरह से डिवीजन फाइंड आउट करते हैं, बहुत ही आसान तरीका है। क्या करेंगे, सबसे पहले नंबर नंबर को डिवाइड कर लेंगे। जैसे यहाँ पे ये 0.4 दे रखा है, हम इसको 4 मान लेंगे और 4 को 2 से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे 4 को 2 से अगर हम डिवाइड करें तो क्या आएगा हमारा, टू टू ज़ा फोर, तो आंसर आ गया टू। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे टू। अब यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे जो डेसिमल लगा है वो कितने नंबर के बाद लगा है, एक नंबर के बाद लगा है, तो यहाँ पे एक नंबर के बाद डेसिमल लगा देंगे 0.2, ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, यहाँ पे भी हम सिर्फ नंबर नंबर को पहले डिवाइड कर लेते हैं। यहाँ पे ये 35 है, ये 5 है। 35 को 5 से अगर डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, तो यहाँ पे जो आएगा वो सेवन आएगा। अब डेसिमल के बाद इधर दो नंबर है तो हम दो नंबर पहले डेसिमल लगा देंगे। एक तो सेवन हो गया, अब दूसरा नंबर तो है नहीं, तो यहाँ पे जीरो बढ़ा लेंगे और फिर डेसिमल लगाएंगे। और डेसिमल को अकेले नहीं छोड़ते तो डेसिमल से पहले भी जीरो लगा देंगे। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे, तो यहाँ पे क्या दे रखा है, two point four eight divisible by four. तो यहाँ पे भी पहले हम नंबर नंबर को डिवाइड कर लेते हैं। यहाँ पे हम डिवाइड करते हैं टू फोर एट को, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, यहाँ पे कुछ नहीं बचेगा, इस एट को उतार लेंगे, फोर टू जा एट। ठीक है, तो यहाँ पे जो आंसर आया वो सिक्सटी टू आया, तो यहाँ पे लिखेंगे हम सिक्सटी टू। अब डेसिमल के बाद कितने नंबर हैं, वन टू, तो टू नंबर पहले डेसिमल लगा देंगे, वन टू, यहाँ पे हम डेसिमल लगा देंगे, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स टू। अब आते हैं नेक्स्ट पे, तो नेक्स्ट हमें किस तरह से दे रखा है, sixty five point four divisible by six. अब यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, पहले नंबर नंबर को डिवाइड कर लेते हैं। सिक्स फाइव फोर को डिवाइड करते हैं सिक्स से, सिक्स वन जा सिक्स, यहाँ पे कुछ नहीं बचेगा, इस फाइव को उतार लेंगे। अब फाइव तो सिक्स से कटेगा नहीं, तो क्या करेंगे, एक जीरो बढ़ा लेंगे और यहाँ से एक और नंबर उतार लेंगे। अब क्या करेंगे, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, तो यहाँ पे ये नाइन टाइम्स चला जाएगा। तो यहाँ पे आंसर आया वन हंड्रेड नाइन। अब यहाँ पे डेसिमल के बाद कितना नंबर है, एक ही नंबर है, तो यहाँ पे एक नंबर पहले डेसिमल लगा देंगे, तो ये आ गया टेन पॉइंट नाइन। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे, तो नेक्स्ट हमें किस तरह से दे रखा है, यहाँ पे। अब यहाँ पे भी पहले हम नंबर नंबर को डिवाइड कर लेते हैं, सिक्स फाइव वन टू को हम डिवाइड करते हैं फोर से, फोर वन ज़ा फोर, सिक्स में से फोर गया टू बचेगा, इस फाइव को उतार लेंगे, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी फोर जाएगा तो वन बचेगा। अब इस वन को उतार लेंगे, फोर टू ज़ा एट, इलेवन में से एट गया टू बचेगा, सॉरी थ्री बचेगा, इलेवन में से एट गया थ्री बचेगा और इस टू को उतार लेंगे। अब फोर एट जा थर्टी टू, तो यहाँ पे लिखेंगे एट और ये आएगा थर्टी टू, कुछ नहीं बचेगा। तो अब यहाँ पे जो आंसर आया वो क्या आया है, वन सिक्स टू एट। अब यहाँ पे डेसिमल के बाद कितने नंबर हैं, एक ही नंबर है, तो एक नंबर पहले डेसिमल लगा देंगे, यानी यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट पे। तो यहाँ पे ये हमें नंबर दे रखा है और इसको हमें सेवन से डिवाइड करना है। तो पहले हम नंबर नंबर को डिवाइड कर लेते हैं। तो यहाँ पे फोर्टीन पॉइंट फोर नाइन को डिवाइड करेंगे सेवन से, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और इस फोर को उतार लेंगे। अभी हम डेसिमल को इग्नोर कर देते हैं। अब फोर तो सेवन से कटेगा नहीं, तो क्या करेंगे, एक जीरो बढ़ा के इस नाइन को भी लिख लेंगे। अब सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, ठीक है, ये आ जाएगा। तो आंसर हमारा क्या आया, two hundred seven, two hundred seven. अब यहाँ पे डेसिमल के बाद कितने नंबर हैं, दो नंबर्स हैं, तो डेसिमल से पहले हम दो नंबर लगा देंगे, दो नंबर पहले डेसिमल लगा देंगे। तो ये आ गया टू पॉइंट जीरो सेवन। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे। तो यहाँ पे क्या दे रखा है, three nine six, three point nine six दे रखा है, तो हम डेसिमल को इग्नोर कर देंगे पहले। Three ninety six, three ninety six को डिवाइड करेंगे फोर से, फोर का टेबल पढ़ते हैं, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स। अब यहाँ पे थर्टी नाइन में से थर्टी सिक्स जाएगा तो थ्री बचेगा, और अगर हम इस सिक्स को उतार लेते हैं तो फिर थर्टी सिक्स बन जाएगा। फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है, कुछ नहीं बचा। आंसर आ गया हमारा नाइन्टी नाइन। अब यहाँ पे जो डेसिमल के बाद कितने नंबर हैं, वन टू, तो हम यहाँ पे टू नंबर पहले डेसिमल लगा देंगे, तो वन टू यहाँ पे लग जाएगा डेसिमल, तो आंसर हो गया जीरो पॉइंट नाइन नाइन। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट किस तरह से दे रखा है, zero point eight zero divisible by five. अब पहले तो हम नंबर नंबर को डिवाइड कर लेते हैं। यहाँ पे एट्टी दे रखा है, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, एट्टी को फाइव से डिवाइड कर लेते हैं। फाइव वन ज़ा फाइव, यहाँ पे कितना बचेगा, एट में से फाइव गया थ्री, इस जीरो को लिख लेंगे, फाइव सिक्स जा थर्टी, तो यहाँ पे कुछ नहीं बचा, तो आंसर आ गया सिक्सटीन।
तो यहाँ पे लिखेंगे हम सिक्सटीन। अब यहाँ पे डेसिमल के बाद दो नंबर हैं, तो दो नंबर पहले हम डेसिमल लगा देंगे, यानी कि यहाँ पे, तो ये आ गया zero point one six. Last part था, क्वेश्चन समाप्त। क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है, फाइंड। यहाँ पे ये हमारे डिवीजन दे रखे हैं और हमें इनको कैलकुलेट करना है, फाइंड करना है। तो किस तरह से फाइंड आउट करेंगे, यहाँ पे देखो जितने भी ये डिवीजन दे रखे हैं वो सब टेन से डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है। तो टेन का रूल हम एक जानते हैं कि अगर टेन से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये डेसिमल आगे की तरफ शिफ्ट होगा, अगर हम टेन से डिवाइड करेंगे तो ये डेसिमल पीछे की तरफ शिफ्ट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम टेन से डिवाइड कर रहे हैं तो ये डेसिमल इधर चलता चला जाएगा। तो यहाँ पे ये फोर पॉइंट एट है, ये डेसिमल उठ के इधर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर एट। यहाँ पे हम इसको अगर टेन से डिवाइड करेंगे तो ये डेसिमल उठ के यहाँ चला जाएगा, तो ये हो जाएगा फाइव पॉइंट टू फाइव। यहाँ पे अगर हम टेन से डिवाइड करेंगे तो ये डेसिमल उठ के यहाँ चला जाएगा, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट। अब यहाँ पे तो जीरो था नहीं डेसिमल से पहले, तो इसलिए हमने लगा लिया अपनी तरफ से, क्योंकि डेसिमल को हम अकेला नहीं छोड़ते, ठीक है। तो डेसिमल जो है यहाँ से उठ के यहाँ गया, तो हमने जीरो लगा लिया, जीरो पॉइंट क्या बचेगा जीरो सेवन, तो ये आ गया जीरो सेवन। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्या दे रखा है, थर्टी थ्री पॉइंट वन। यहाँ पे अगर हम टेन से डिवाइड करेंगे तो ये डेसिमल उठ के यहाँ आ जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री पॉइंट थ्री वन। अब आते हैं नेक्स्ट पे, तो यहाँ पे देखो ये डेसिमल उठ के कहाँ जाएगा, यहाँ पे, तो यह आ जाएगा twenty seven point two two three. ये डेसिमल उठ के कहाँ जाएगा, यहाँ पे, तो ये आ जाएगा zero point zero five six. ये डेसिमल उठ के कहाँ जाएगा, यहाँ पे, तो ये आ जाएगा zero point three nine seven. तो यही हमारे आंसर हो जाएंगे। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है, फाइंड। यहाँ पे हमें डिवीजन फाइंड आउट करना है, किससे डिवाइड करना है, हंड्रेड से, ठीक है। इससे पहला वाला जो क्वेश्चन था वो हमने टेन से डिवाइड किया था, अब हंड्रेड से डिवाइड करेंगे। देखो जब भी हम हंड्रेड या टेन या थाउजेंड से डिवाइड करते हैं, जितने जीरो होते हैं ये डेसिमल जो है उतने ही लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो जाता है। अब जैसे यहाँ पे दो जीरो है तो ये दो नंबर आगे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये डेसिमल यहाँ पे लगा है, अब इससे दो नंबर इधर शिफ्ट होगा, तो इससे दो नंबर इधर बनाने पड़ेंगे। पहले तो इस सेवन को ऐसे ही लिख लेंगे, डेसिमल के बाद वाले नंबर को हम पहले लिख लेंगे, उसके बाद में यहाँ पे जितने डेसिमल शिफ्ट करना है उतने नंबर देखेंगे। तो पहले तो ये टू हो गया, ये पहला नंबर हो गया। अब इससे पहले नंबर नहीं दे रखा है तो हम क्या करेंगे, एक जीरो बढ़ा लेंगे। अब दो नंबर हो गए, यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा। डेसिमल खाली नहीं लगाते हैं तो एक जीरो बढ़ा लेंगे। सेकंड वाले पे आते हैं, यहाँ पे डेसिमल के बाद वाला नंबर इसको हम पहले ही लिख लेते हैं। अब हमें डेसिमल बढ़ाना है दो नंबर इधर। अब नंबर तो एक भी नहीं दे रखा है, तो हम क्या करेंगे, दो जीरो लगाएंगे, वन टू, डेसिमल लग जाएगा यहाँ पे। तो ये आ गया zero point zero zero three. Similarly यहाँ पे देखें तो जीरो पॉइंट सेवन एट दे रखा है, तो डेसिमल दो नंबर इधर शिफ्ट होगा। तो पहले तो डेसिमल के बाद वाले नंबर लिख लेते हैं सेवेंटी एट। अब दो नंबर इधर शिफ्ट होगा, इधर तो कोई नंबर ही नहीं है, तो यहाँ पे दो जीरो लगा देंगे, ठीक है। फिर डेसिमल तो zero point zero zero seven eight. फिर आते हैं नेक्स्ट वाले पे, तो यहाँ पे क्या दे रखा है फोर थर्टी टू पॉइंट सिक्स। तो ये जो दो जीरो हटेंगे तो डेसिमल दो नंबर इधर शिफ्ट होगा। तो पहले तो डेसिमल के बाद वाला नंबर लिखेंगे, अब जो है दो नंबर इधर जहाँ डेसिमल शिफ्ट करना है उनको लिखना है। तो ये टू, ये पहला नंबर हो गया, ये थ्री, ये दूसरा नंबर हो गया, तो डेसिमल यहाँ पे लग जाएगा। फिर क्या बचा फोर, तो आंसर आ गया फोर पॉइंट थ्री टू सिक्स। इसी तरह से हम नेक्स्ट पे आते हैं, तो यहाँ पे इसको जब हम हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो ये डेसिमल शिफ्ट किधर होगा, इधर। तो ये दो नंबर के बाद शिफ्ट होगा, ये पहला नंबर दूसरा नंबर, यानी यहाँ पे डेसिमल आएगा। तो ये क्या हो जाएगा, डेसिमल टू थ्री सिक्स। अब डेसिमल को अकेला तो छोड़ते नहीं है, तो एक जीरो लगा देंगे। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे, तो यहाँ पे ninety eight point five three दे रखा है, इसको हमें हंड्रेड से डिवाइड करना है। तो ये डेसिमल कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, दो नंबर के बाद वन टू, यानी यहाँ पे। तो ये हो जाएगा डेसिमल नाइन एट फाइव थ्री। अब डेसिमल को अकेले तो छोड़ते नहीं है, तो यहाँ पे लगा लेंगे हम जीरो। तो ये हो गया हमारा आंसर। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है, फाइंड। यहाँ पे हमें डिवीजन फाइंड आउट करना है। देखो यहाँ पे ये डेसिमल दे रखा है और इसको हमें डिवाइड करना है वन थाउजेंड से। तो जब भी हम टेन, हंड्रेड या थाउजेंड से डिवाइड करते हैं तो हम क्या करते हैं, इस डेसिमल को जितने यहाँ पे जीरो होते हैं उतने ही नंबर इधर शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है। तो वही चीज हम यहाँ पे भी करेंगे। यहाँ पे देखो ये डेसिमल यहाँ पे लगा है, तो डेसिमल के बाद वाला नंबर पहले लिख लेंगे इस तरह से नाइन। अब डेसिमल को हमें इधर शिफ्ट करना है, तो कितने नंबर शिफ्ट करना है, वन टू थ्री। तो हम पहले उतने नंबर लिख लेते हैं। एक तो सेवन दे रखा है, ये वन, इसके बाद में कुछ नहीं दे रखा है तो हम जीरो बनाएंगे, टू थ्री, फिर लगाएंगे डेसिमल, तो ये आ जाएगा zero point zero zero seven nine. अब आते हैं हम नेक्स्ट पे, तो नेक्स्ट किस तरह से दे रखा है, twenty six point three divided by one thousand. यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, इस डेसिमल को तीन नंबर इधर शिफ्ट करेंगे क्योंकि यहाँ पे तीन जीरो हैं। तो पहले डेसिमल के बाद वाला नंबर लिख लेते हैं। अब डेसिमल से पहले कितने नंबर हैं, वन टू, अब एक और नंबर हमें चाहिए क्योंकि तीन नंबर के बाद डेसिमल शिफ्ट करना है, तो हम क्या करेंगे, एक ज़ीरो बढ़ा लेंगे। तो ये आ गया, यहाँ पे डेसिमल लग जाएगा, ये आ गया zero point zero two six three. अब आते हैं नेक्स्ट पे, तो ये क्या दे रखा है, thirty eight point five three divisible by one thousand. अब यहाँ पे हमें इसको वन थाउजेंड से डिवाइड करना है, तो पहले डेसिमल के बाद वाले नंबर लिख लेते हैं फिफ्टी थ्री। अब ये डेसिमल तीन नंबर इधर शिफ्ट होगा, तो पहला नंबर क्या है, एट थ्री, उसके बाद में एक और नंबर हमें चाहिए, तीन नंबर शिफ्ट होगा, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक ज़ीरो बढ़ा लेंगे और फिर डेसिमल लगा देंगे। डेसिमल को अकेले नहीं छोड़ते तो यहाँ पे एक ज़ीरो भी बढ़ा लेंगे। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे, तो नेक्स्ट हमें किस तरह से दे रखा है, one twenty eight point nine divided by one thousand. अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे तीन ज़ीरो है तो तीन नंबर इधर शिफ्ट कर लेंगे, वन टू थ्री, यहाँ पे डेसिमल आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, zero point one two eight nine. अब आते हैं नेक्स्ट पे, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव दे रखा है, इसको हमें वन थाउजेंड से डिवाइड करना है, तो क्या करेंगे, पहले हम डेसिमल के बाद वाला नंबर लिख लेंगे। अब हमें कितने नंबर चाहिए, तीन नंबर चाहिए, तो इधर तो कोई नंबर नहीं है, तो हम क्या करेंगे, तीन जीरो बढ़ाएंगे, वन टू थ्री, फिर लगाएंगे डेसिमल, डेसिमल को अकेला लगाते नहीं है तो एक जीरो भी बढ़ा लेंगे, तो ये आ जाएगा हमारा आंसर। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है, फाइंड। यहाँ पे हमें डिवीजन फाइंड आउट करना है। बहुत ही आसान तरीका है। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये लिखा है seven divisible by three point five. यहाँ पे जितने भी ये जो नंबर दे रखे हैं इनको हम क्या करेंगे, फ्रैक्शन में लिख लेंगे पहले। तो यहाँ पे अगर इसको फ्रैक्शन में लिखें तो ये आएगा seven upon three point five. अब यहाँ पे अगर ऊपर देखें तो सेवन है, नीचे क्या है थ्री पॉइंट फाइव। यहाँ पे एक डेसिमल के बाद एक नंबर है, इस डेसिमल के बाद जब एक नंबर है तो हमें क्या करना है, ऊपर भी एक डेसिमल बनाना है और उसके बाद एक नंबर होना चाहिए, यानी हम इसको लिख सकते हैं सेवन पॉइंट ज़ीरो। अब यहाँ पे भी डेसिमल के बाद एक नंबर है, यहाँ पे भी डेसिमल के बाद एक नंबर है, तो इस डेसिमल डेसिमल को हटा देंगे, तो ये आएगा सेवेंटी अपॉन थर्टी फाइव और थर्टी फाइव टू जा क्या होता है सेवेंटी, तो ये आ गया टू। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे, तो यहाँ पे ये क्या दे रखा है थर्टी सिक्स और नीचे लिखेंगे हम इसको जीरो पॉइंट टू को। अब यहाँ पे थर्टी सिक्स के बाद तो डेसिमल लगा नहीं है, तो हम एक डेसिमल लगा के जीरो बढ़ा देंगे। अब डेसिमल से डेसिमल हट जाएगा, तो ये क्या बचेगा, थ्री सिक्सटी अपॉन टू। तो इसको अगर हम सॉल्व करें तो ये क्या आएगा, टू वन ज़ा टू, वन इधर जाएगा, टू एट ज़ा सिक्सटी, सिक्सटीन और फिर ज़ीरो। अब आते हैं नेक्स्ट पे। तो यहाँ पे ये क्या दे रखा है, three point two five upon zero point five. अब यहाँ पे डेसिमल के बाद कितने नंबर दे रखे हैं, दो नंबर, नीचे एक ही दे रखा है। तो पहले तो हमें डेसिमल के बाद नंबर सेम करने होते हैं, तो यहाँ पे हम एक ज़ीरो बढ़ा लेंगे। अब डेसिमल के बाद यहाँ भी दो नंबर हैं, यहाँ भी दो नंबर हैं, डेसिमल को डेसिमल से हटा देंगे। अब यहाँ पे नीचे आ गया फिफ्टी। तो पहले तो क्या करेंगे हम, ट्वेंटी फाइव का टेबल पढ़ लेते हैं सीधे। ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी आ जाएगा, फिफ्टी तो थर्टी टू से ज़्यादा होता है। तो क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे सेवन बचेगा, सेवन इधर जाएगा सेवेंटी फाइव हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा सेवेंटी फाइव, थर्टीन अपॉन टू आ गया। और थर्टीन अपॉन टू को अगर हम टू से डिवाइड करें तो ये क्या आएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, या फिर इसको हम अलग से डिवाइड कर लेते हैं, यहाँ पे थर्टीन लिखते हैं, यहाँ पे टू लिखते हैं, टू सिक्स या ट्वेल्व, यहाँ पे वन बचेगा। अब यहाँ पे तो कोई नंबर बचा नहीं है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे डेसिमल बढ़ा लेंगे और यहाँ पे ज़ीरो लगा देंगे, टू फाइव ज़ा टेन। तो आंसर जो आएगा वो आएगा सिक्स पॉइंट फाइव। ठीक है, अब आते हैं हम नेक्स्ट पे। तो ये क्या आएगा हमारा, इसको फ्रैक्शन में लिख लेते हैं पहले, thirty point nine four divisible by zero point seven. अब यहाँ पे डेसिमल के बाद दो नंबर हैं, नीचे डेसिमल के बाद एक ही नंबर है, तो हम इसको भी दो नंबर बना लेते हैं। यहाँ से डेसिमल हटाएंगे, यहाँ से डेसिमल हटाएंगे, तो ये क्या बन जाएगा, thirty ninety four upon seventy. अब यहाँ पे अगर हम देखें तो ये नीचे सेवेंटी है, सेवेंटी हमारा सेवन से डिविजिबल है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऊपर वाले को सेवन से डिवाइड करके चेक कर लेंगे। थर्टी नाइन्टी फोर को अगर हम सेवन से डिवाइड करें तो ये क्या आएगा, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, थर्टी में से ट्वेंटी एट जाएगा, टू बचेगा, इस नाइन को उतार लेंगे, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी नाइन में से ट्वेंटी एट जाएगा, वन बचेगा, इस फोर को उतार लेंगे, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। तो यहाँ पे जो ऊपर आएगा वो क्या आया, फोर फोर टू। तो यहाँ पे हम इसको डिवाइड करेंगे सेवन से, तो ये आएगा फोर हंड्रेड फोर्टी टू और ये आएगा सेवन वन ज़ा सेवन, यानी कि टेन आ जाएगा। अब यहाँ पे नीचे क्या है, टेन है। अगर हम इसमें से एक ज़ीरो हटाएंगे तो एक नंबर के बाद डेसिमल लग जाएगा, तो यहाँ से जब ज़ीरो हटाएंगे तो डेसिमल यहाँ पे लग जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर्टी फोर पॉइंट टू। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट हमें किस तरह से दे रखा है, यहाँ पे देखो zero point five divisible by zero point two five. तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, इसको फ्रैक्शन में लिखेंगे। तो फ्रैक्शन में किस तरह से लिखेंगे, zero point five upon zero point two five. अब यहाँ पे 0.5 है और नीचे 0.25 है, नीचे दो नंबर है, ऊपर एक ही नंबर है, तो ऊपर भी हमें दो नंबर बनाने हैं इस तरह से। अब यहाँ पे ये 0 पॉइंट, इसके बाद भी दो नंबर है, 0 पॉइंट यहाँ पे भी दो नंबर है, तो डेसिमल को हटा देंगे। तो ये आ जाएगा fifty upon twenty five, twenty five one ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी, तो ये आ जाएगा 2। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट किस तरह से दे रखा है, seven point seven five, seven point seven five divisible by zero point two five. अब यहाँ पे देखो डेसिमल के बाद भी दो नंबर है, यहाँ पे भी डेसिमल के बाद दो नंबर है, डेसिमल को डेसिमल से हटा देंगे तो ये क्या बचेगा, seven hundred seventy five divided by twenty five. अब यहाँ पे हम इसको डिवाइड कर लेते हैं 25 से, तो 775, अगर हम इसको डायरेक्टली 25 से डिवाइड करें तो ये क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव थ्री ज़ा सेवेंटी फाइव, यहाँ पे सेवन में से फाइव गया टू बचेगा, इस फाइव को उतार लेंगे, फाइव ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो ये आ गया 31। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा उसको हम लिखेंगे 31। अब आते हैं नेक्स्ट पे। तो ये क्या दे रखा है, इसको पहले हम फ्रैक्शन में लिख लेते हैं, six seventy six point five upon zero point one five. अब यहाँ पे डेसिमल के बाद एक ही नंबर है तो हम इसको दो नंबर बना लेते हैं, क्योंकि नीचे डेसिमल के बाद दो नंबर हैं। अब डेसिमल को डेसिमल से हटा देते हैं, तो ऊपर क्या बचेगा, seven six five zero upon fifteen. तो अब हम ऊपर वाले को 15 से डिवाइड कर लेते हैं, तो किस तरह से करेंगे, 7650 को 15 से डिवाइड करना है। तो 15 का टेबल पढ़ते हैं, फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव, तो यहाँ पे फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव लिखेंगे, सिक्स में से फाइव गया वन लिखेंगे, इस फाइव को उतार लेंगे, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, कुछ नहीं बचेगा, ये ज़ीरो बचेगा और इस ज़ीरो को डायरेक्टली यहाँ पे लगा देंगे, तो ये आ जाएगा 510। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट हमें किस तरह से दे रखा है, इस तरह से। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं फ्रैक्शन फॉर्म में, thirty seven point eight upon one point four. अब यहाँ पे इस डेसिमल को इस डेसिमल से हटा देते हैं, तो ये क्या बचेगा, three seven eight upon fourteen. अब यहाँ पे अगर हम ऊपर वाले को देखें तो ये 2 से कट रहा है और नीचे वाला भी 2 से कट रहा है, तो पहले हम 2 से डिवाइड कर लेते हैं। यहाँ पे अगर ऊपर वाले को डिवाइड करें तो टू वन ज़ा टू, या अलग से डिवाइड कर सकते हैं। यहाँ पे थ्री सेवेंटी एट को टू से डिवाइड करेंगे, टू वन ज़ा टू, थ्री में से टू गया वन बचेगा, सेवन को उतार लेंगे, टू एट जा सिक्सटीन, सेवन में से सिक्स गया वन बचेगा, इस एट को उतार लेंगे, टू नाइन जा एट्टीन, तो यहाँ पे इस तरह से ये आ जाएगा। तो अब यहाँ पे जो हमें मिलेगा टू से डिवाइड करने पर वो मिलेगा वन एट्टी नाइन, और इसको टू से डिवाइड करेंगे टू सेवन ज़ा फोर्टीन। अब ये जो आया है इसको हम क्या करते हैं, सेवन से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेते हैं। तो वन एट नाइन को अगर हम सेवन से डिवाइड करेंगे तो ये क्या आएगा, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, एट में से फोर गया फोर बचेगा, इस नाइन को उतार लेंगे, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, तो आंसर आया ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। अब आते हैं नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट किस तरह से दे रखा है, two point seven three divisible by one point three. तो सबसे पहले इसको हम फ्रैक्शन में लिख लेते हैं, two point seven three upon one point three. अब यहाँ पे डेसिमल के बाद दो नंबर हैं, यहाँ पे डेसिमल के बाद एक ही नंबर है, तो हम इसको भी दो नंबर बना लेंगे, डेसिमल को डेसिमल से हटा देंगे। अब यहाँ पे ये आएगा two seven three upon one thirty. अगर नीचे वाले को देखें तो ये थर्टीन से डिविजिबल है, थर्टीन टेन जा वन थर्टी। ऊपर वाले को हमें थर्टीन से चेक करना है, तो क्या करते हैं, पहले ऊपर वाले को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे टू सेवेंटी थ्री को डिवाइड करते हैं हम थर्टीन से, थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स, यहाँ पे सेवन में से सिक्स गया वन बचेगा, इस थर्ट थ्री को उतार लेंगे, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, तो यहाँ पे कुछ नहीं बचेगा। तो अगर इसको हम थर्टीन से डिवाइड करेंगे तो ऊपर बचेगा ट्वेंटी वन और नीचे बचेगा टेन। अब यहाँ पे नीचे एक ज़ीरो है तो इस अगर हम ज़ीरो को हटाएंगे तो ऊपर एक नंबर के बाद डेसिमल लग जाएगा, तो ऊपर आ जाएगा टू पॉइंट वन, ये हमारा आंसर हो जाएगा। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नंबर सिक्स क्या कहता है, A vehicle covers a distance of 43.2 kilometer in 2.4 liters. एक व्हीकल है जो इतना डिस्टेंस कवर करता है इतने पेट्रोल में। How much distance will it cover in one litre of petrol. तो ये एक लीटर पेट्रोल में कितना डिस्टेंस कवर करेगी। तो इसमें क्या करना है, हमें इसको इससे डिवाइड कर देंगे तो हमें वन के लिए निकल आएगा। इसको यूनिटरी मेथड बोलते हैं, क्लास सिक्स में हम लोग पढ़ते हैं। इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे अगर हमने सेब खरीदा, ठीक है, अब जैसे यहाँ पे सेब की हम कीमत मान लेते हैं कि अस्सी रुपए के एक किलो है, एक किलो में कितना ग्राम होते हैं, वन थाउजेंड ग्राम। तो एक रुपए में कितना ग्राम सेब होंगे, तो यहाँ पे एक रुपए में अगर हमें निकालना है तो क्या करेंगे, वन थाउजेंड को एट्टी से डिवाइड कर देंगे। वही चीज़ हम यहाँ पे भी करेंगे, लेकिन चूंकि लैंग्वेज का क्वेश्चन है तो हम लैंग्वेज भी लिखेंगे। तो यहाँ पे सॉल्यूशन लिखते हैं, यहाँ पे लिखेंगे distance covered in 2.4 litre petrol. तो इतने लीटर पेट्रोल में कितना डिस्टेंस कवर करता है, 43.2 किलोमीटर। ठीक है, अब यहाँ पे लिखेंगे distance covered in 1 litre petrol, ये क्या आ जाएगा 43.2, इससे डिवाइड करेंगे हम 2.4 को। अब यहाँ पे देखो ये डेसिमल है, डेसिमल के बाद कितना नंबर है, एक ही नंबर है, यहाँ पे डेसिमल के बाद एक ही नंबर है, तो इस डेसिमल को इस तरह से हटा देंगे, तो ये क्या बचेगा 432 अपॉन ट्वेंटी फोर। अब यहाँ पे इसके आखिरी में 2 दे रखा है और यहाँ पे भी 2 दे रखा है, मतलब 2 से डिविजिबल है, तो इसका मतलब ये दोनों नंबर 2 से डिवाइड हो जाएंगे, तो हम इसको 2 से डिवाइड कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, यहाँ पे 1 बचेगा, इधर जाएगा 12 हो जाएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर। इसको फिर 2 से डिवाइड करेंगे, टू वन ज़ा टू, और इसको हम इसको यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। 216 को अगर हम 2 से डिवाइड करें तो ये क्या आएगा, टू वन ज़ा टू, यहाँ पे कुछ नहीं बचेगा, इस 1 को उतार लेंगे। अब यहाँ पे 1 तो 2 से कटेगा नहीं, तो इसका मतलब क्या करेंगे हम, एक ज़ीरो बढ़ाएंगे और इस 6 को उतार लेंगे, टू एट जा सिक्सटीन, ठीक है, तो 108 आएगा। तो यहाँ पे इसको जब हमने 2 से डिवाइड किया तो 108 आएगा, 2, और यहाँ पे क्या आएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व। अब यहाँ पे ये फिर हमारे 2 से डिवाइड हो रहे हैं, तो फिर कोई फिर से हम इसको 2 से डिवाइड कर देते हैं। टू फाइव जा टेन आएगा, टू फोर जा एट आएगा, टू थ्री जा सिक्स आएगा। ठीक है, अब 54 आया और नीचे 3 आया, तो ये तो हमारा 3 से डिविजिबल है, तो इसको डायरेक्ट 3 से डिवाइड कर देंगे। थ्री वन ज़ा थ्री, यहाँ पे 2 बचेगा, इधर जाएगा 24, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ये हमारा 18 आंसर आ गया। तो कितना चलेगा 1 लीटर पेट्रोल में, 18 किलोमीटर, ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।